कबूतर एक ऐसा पक्ची है जो ना क्यूवल फिल्मों में बलकि असल जिन्दिगी में भी अपने सोफाओं की कारण बसंद किया जाता है लेकिन आपके लिए यह जानना वेहद जरूरी है कि घर में कबूतर का घोसला बनाना सुभ होता है या असुभ लोग कबूतरों को दाना खिलाना बसंद करते हैं लेकिन घर में कबूतर का घोसला बनाना दुर्भाग्य का सूचक है शुख और सांती का प्रतीग घर में कबूतर का आना सुख सांती का संकेत देता है यह आपको कम समय में बड़ी सफलता दिला सकता है हलांकि कुछ लोग इसे घर में असुम मानते हैं लेकिन यह एक अच्छा संकेत माना जाता है कपूतरों को प्रति दिन दाना खिलाएं कपूतरों को दाना खिलाना उन्डी का काम माना जाता है इससे कई तरह के ग्रह दोस दूर हो जाते हैं हर दिन कबूतरों को दाना खिलाने की कोसिस करें यह न केवल आपके लिए सुब होगा बलकि इससे आपके घर में सुख सांती और सम्रिध्य भी आएगी आए स्थिर्दता और आर्थिक तंगी का संकेर देती जो तिस सास्तर में कहा गया है कि अगर घर में या आसपास कबूतर का घोसला है तो उससे बिना नुकसान पहुचाएं घर से दूर छोड़ दे क्योंकि इससे घर में आथिक तंगी के सांती आए इस धिर्दता भी आती है दुर्भाग भी सुखाग में बदलेगा अगर कबूतर घर आ जाए तो आपका दुर्भाग सुखाग में बदल जाता है सास्तर में कहा गया है कि कबूतर मा लक्षमी के भगतो होते हैं इसलिए घर में कबूतर होने से शुक सांती में बिद्धी होती है कबूतरों को रखने की अपिक्षा प्रदिन उन्हें दाना खिलाना वेहतर माना जाता है पैसे की परिसानी होती है दूर कबूतरों को दाना खिलाने से धन सम्बंदित परिसानिया दूर होती है बुद्ध को मजबूत करने के लिए कबूतर को दाना खिलाना चाहिए ऐसा करने से बुद्ध के असुप्रभाव को कम किया जा समता है